नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। आज हम लोग nirgun bhakti dhara की premmargi shakha, जिसे sufishakha भी कहा जाता है, इसके अंतर्गत आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास का भाग दो पढ़ने जा रहे हैं। पिछले भाग में हमने sufi kavyadhara के कुतुबन, मंझन और मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा लिखे गए काव्य और उनके विषय में हमने अध्ययन किया। और आज हम पढ़ेंगे nirgundhara अर्थात premmargi sufishakha, है ना। nirgun bhakti dhara को दो भागों में बांटा गया है, एक तो ज्ञान मार्गी जिसे संत काव्य धारा कहा जाता है और दूसरा है प्रेम मार्गी जिसे sufishakha भी कहा जाता है। तो sufishakha के अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे usman, shekh nabi और kasim shah और nur muhammad के बारे में, किनके विषय में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा है। एक बात आप हमेशा ध्यान में रखिए कि अगर आप किसी भी परीक्षा में शामिल हो रहे हैं और उसमें सफल होना चाहते हैं तो हिंदी साहित्य के इतिहास के अंतर्गत आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो हिंदी साहित्य का इतिहास है उसको पूरी तरह से भली भांति पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। तो आज के लेक्चर में मैं जो महत्वपूर्ण बातें हैं उन तथ्यों का अध्ययन कर हम लोग करेंगे ताकि ये बातें आपको समझ में भी आ जाएं और आप इसको बहुत ही अच्छी तरह से याद भी कर सकें। लेकिन मैं आपको व्यक्तिगत रूप से सलाह दूंगा कि आप कम से कम एक बार और एक से अधिक बार आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास को ज़रूर पढ़ें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, क्योंकि अधिकांश परीक्षाओं में इनकी किताब से बहुत ज़्यादा प्रश्न आते हैं और एक तो आपकी समझ विकसित होती है। वास्तव में मेरा चैनल, मेरे चैनल का मुख्य उद्देश्य क्या है? साहित्य को कैसे पढ़ा जाए, हिंदी साहित्य के इतिहास को कैसे पढ़ा जाए, तो आप में एक समझ विकसित करना, एक दृष्टिकोण का विकास करना मेरा मुख्य उद्देश्य है। क्योंकि ये सारी बातें तो आपको किताबों में मिल जाएंगी, लेकिन किस तरीके से आपको पढ़ना है, किस तरीके से आपको अपने विचारों को अभिव्यक्त करना है, यह भी जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए हम सबसे पहले पढ़ेंगे usman. ये भी एक सूफी कवि हैं। तो ये जहांगीर के समय में वर्तमान थे। वर्तमान थे मतलब इनका समय काल क्या है, जहांगीर के समय में ये विद्यमान थे। तो इनका समय काल है जहांगीर के समय में ये विद्यमान थे। और ये गाजीपुर के रहने वाले थे। ये कहाँ के रहने वाले थे? गाजीपुर के रहने वाले थे। इनके पिता का नाम था शेख हुसैन और ये पांच भाई थे। इन्होंने अपना उपनाम मान लिखा है। इनका उपनाम क्या था? मान था। ये शाह निजामुद्दीन चिश्ती की शिष्य परंपरा में हाजी बाबा के शिष्य थे। तो इनके गुरु कौन थे? हाजी बाबा। और हाजी बाबा किसकी शिष्य परंपरा में आते थे? निजामुद्दीन चिश्ती की शिष्य परंपरा में आते थे। और usman ने सन 1022 हिजरी अर्थात 1613 ईस्वी में चित्रावली नाम की पुस्तक लिखी। usman की चित्रावली एक हज़ार बाईस हिजरी जो मुसलमानों में चलता है हिजरी सन, तो 1613 ईस्वी में चित्रावली नाम की इन्होंने पुस्तक लिखी थी। पुस्तक के आरंभ में कवि ने स्तुति के उपरांत, जैसे हमारे यहाँ भी स्तुति लिखा जाता है, देव देवताओं की स्तुति की जाती है, वैसे उनमें पैगंबर और चार खलीफाओं की स्तुति और बादशाह बादशाह जहांगीर की तथा शाह निजामुद्दीन और हाजी बाबा की प्रशंसा लिखी है। इनकी प्रशंसा उन्होंने की है, उस समय यह लिखने की परंपरा थी। तो इसमें कवि ने, usman ने अपने चित्रावली में जायसी का पूरा अनुकरण किया है, मलिक मोहम्मद जायसी का पूरा अनुकरण किया है। जो जो विषय जायसी ने अपनी पुस्तक में रखे हैं उन विषयों पर usman ने भी कुछ कहा है, मतलब उनका अनुकरण इन्होंने कहा किया है। कहीं कहीं तो शब्द और वाक्य विन्यास भी वही है, पर विशेषता यह है कि कहानी बिल्कुल कवि की कल्पित है, जैसा कि कवि ने स्वयं कहा है। तो उन्होंने कहा यह किसी ऐतिहासिक घटना पर आधारित नहीं है, बल्कि पूरी तरह से काल्पनिक है। और कवि ने कहा भी है, क्या कहा है? कथा एक में हिये उपाय कहत मीठ और सुनत सुहाई। तो ये जो पंक्तियाँ इनको भी आपको याद कर लेना है, कभी कभी परीक्षा में पूछा जाता है। इसके बाद usman ने जायसी का पूरा अनुकरण किया है। जायसी के पहले के कवियों ने पाँच पाँच चौपाइयों, पाँच पाँच चौपाइयों का जो ग्रुप होता था उसे कहा जाता था अर्धाली। तो पाँच पाँच चौपाइयों अर्थात अर्धालियों के पीछे एक दोहा रखा है, पांच चौपाई के बाद एक दोहा रखा है। पर जायसी ने सात चौपाइयों का क्रम रखा है और यही क्रम usman ने भी रखा है। जायसी के पहले के कवि क्या करते थे, पाँच पाँच चौपाई के बाद दोहा रखते थे, लेकिन जायसी ने क्या किया है, सात चौपाइयों के बाद दोहा रखा है। और इसी को क्या है, usman ने भी फॉलो किया है, usman ने भी अनुकरण किया है, सात चौपाइयों के बाद में दोहा रखा है। इस कहानी की रचना भी बहुत कुछ आध्यात्मिक दृष्टि से हुई है। कवि ने सुजान कुमार को एक साधक के रूप में ही चित्रित नहीं किया है, बल्कि पौराणिक शैली का अवलंबन करके उसने उसे परम योगी शिव के अंश से उत्पन्न तक कहा है। इस प्रकार क्या है, लौकिक प्रेम के माध्यम से अलौकिक प्रेम की अभिव्यंजना की जाती थी। लौकिक प्रेम के माध्यम से इश्क हकीकी से इसका मजाजी तक पहुंचने का इसमें उद्देश्य रहता है, मतलब जो लौकिक प्रेम है वहाँ से आपको अलौकिक प्रेम को प्राप्त करने का मुख्य उद्देश्य रहता है। तो इस प्रकार इसमें आध्यात्मिक दृष्टिकोण का की अभिव्यक्ति हुई है। तो इन्होंने सुजान कुमार को साधक के रूप में चित्रित किया है और उनको भगवान शिव का अंश भी कहा है, शंकर भगवान का। चित्रावली का नायक कौन है? सुजान है। और नायिका कौन है? रूपनगर की राजकुमारी चित्रावली है। ये तो एक इसके नायक नायिका हो गए। अब shekh nabi नाम के जो सूफी कवि हुए हैं, ये जौनपुर जिले में दोस्तपुर के पास मऊ नामक स्थान के रहने वाले थे और संवत सोलह सौ छिहत्तर में जहांगीर के समय में वर्तमान थे। तो इनकी इन, ये जो उस समय विद्यमान थे, मतलब ये जहांगीर के समकालीन हैं। इन्होंने ज्ञानदीप नामक एक आख्यान काव्य लिखा है। आख्यान मतलब कथा कहानी, जिसमें राजा ज्ञानदीप और रानी देवजानी की कथा है।
यही प्रेम मार्गी सूफी कवियों की प्रचुरता की समाप्ति समझी जानी चाहिए। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने यहाँ डिक्लेयर कर दिया है कि प्रेम मार्गी जो सूफी कवि इनके जो प्रचुर मात्रा में जो थे पहले, तो यहाँ पर समाप्त हो जा, समाप्त समझनी चाहिए। बाद में धीरे धीरे इनकी संख्या कम होती गई और बाद में इस प्रकार के सूफी काव्य लिखना खत्म ही हो गया, लेकिन कुछ न कुछ रूप में यहाँ चलते ही रहता है। काव्य क्षेत्र में जब कोई परंपरा चल पड़ती है तब उसके प्राचुर्य काल के पीछे भी कुछ दिनों तक समय समय पर उस शैली की रचनाएं थोड़ी बहुत होती रहती है, पर उनके बीच कालांतर भी अधिक रहता है और जनता पर उसका प्रभाव भी वैसा नहीं रह जाता। अतः shekh nabi से प्रेम गाथा परंपरा समाप्त समझना चाहिए। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की एक एक बात परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो काव्य क्षेत्र में जो सूफी काव्य की परंपरा चल रही थी धीरे धीरे खत्म होने लगी, कम होने लगी, लेकिन बीच बीच में कुछ कवियों ने लिखने का प्रयास किया, लेकिन उनका कोई खास विशेष महत्व नहीं है, क्योंकि जनता पर उसका उस प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ता। क्योंकि एक कालखंड में जिस प्रकार का काव्य लिखा जाता है तो जनता उस कालखंड में उसी प्रकार के काव्य को पसंद करती है, बाद में उसको पसंद नहीं करती। तो shekh nabi से प्रेम गाथा परंपरा को समाप्त समझना चाहिए। इसके बाद दो kasim shah नाम के सूफी कवि हुए। ये दरियाबाद बाराबंकी के रहने वाले थे और संवत सत्रह सौ अठासी के लगभग वर्तमान थे। तो इसका विक्रम संवत सत्रह सौ अठासी के लगभग ये विद्यमान थे, इनका समयकाल है। इन्होंने हंस जवाहिर नाम की कहानी लिखी, जिसमें राजा हंस और रानी जवाहिर की कथा है। हंस जवाहिर इनकी रचना है। इनकी रचना बहुत निम्न कोटि की है। इन्होंने जगह जगह जायसी की पदावली तक ली है, पर प्रौढ़ता नहीं है। और इस प्रकार आप कह सकते हैं ऐसा ये भी नकल ही है, मतलब कोई बहुत ज़्यादा मैच्योरिटी इसमें दिखाई नहीं देती आचार्य रामचंद्र शुक्ल को। और बोलते हैं इनकी रचना बहुत ही निकृष्ट कोटि की है, कोई खास नहीं है, कोई प्रौढ़ता नहीं है। इसके बाद nur muhammad बहुत ही महत्वपूर्ण कवि हैं, सूफी कवि। ये दिल्ली के बादशाह मोहम्मद शाह के समय में थे और सबरहद नामक स्थान के रहने वाले थे, जो जौनपुर आजमगढ़ की सरहद पर है। तो ये तो उनका स्थान है कि यहाँ के रहने वाले थे, सबरहद नामक स्थान के। nur muhammad फारसी के अच्छे आलिम थे और का और इनका हिंदी काव्य भाषा का भी ज्ञान और सब सूफी कवियों से अधिक था। ये फारसी के भी बहुत बड़े ज्ञानी विद्वान व्यक्ति थे और इनका हिंदी भाषा में भी इनका कमांड बहुत ज़बरदस्त था, जो अन्य सूफी कवियों से इनका ज्ञान हिंदी भाषा के बारे में अधिक था। फारसी में इन्होंने एक दीवान के अतिरिक्त रौजतुल हकायक इत्यादि बहुत सी किताबें लिखी थी, जो असावधानी के कारण नष्ट हो गई। इन्होंने एक दीवान लिखा और रौजतुल हकायक नाम की एक किताब लिखी और भी बहुत सारी किताबें इन्होंने लिखी, लेकिन ये सब नष्ट हो चुकी हैं, प्राप्त अप्राप्त हैं। इन्होंने ग्यारह सौ सत्तावन हिजरी अर्थात संवत अठारह सौ एक में nur muhammad ने इंद्रावती नामक एक सुंदर आख्यान काव्य लिखा। आख्यान मतलब कथा कहानी इत्यादि होता है।
आख्यान काव्य लिखा जिसमें कालिंजर के राजकुमार राजकुंवर और आगमपुर की राजकुमारी इंद्रावती की प्रेम कहानी है। तो आपको नायक नायिका को भी ध्यान में रखना है, इसका नायक कौन है, इनके नायिका कौन है। तो राजकुमार है कालिंजर के राजकुमार राजकुंवर और आगमपुर की राजकुमारी इंद्रावती की प्रेम कहानी है। कवि ने प्रथानुसार उस समय के शासक मोहम्मद शाह की प्रशंसा की है। तो उस समय जो विद्यमान जो शासक थे मोहम्मद शाह, उसकी इन्होंने प्रशंसा की है। हो सकता है कि वह उनके आश्रयदाता रहे हों या जो भी रहे हों। तो उस समय यह परंपरा थी कि पैगंबर मोहम्मद साहब और जो अन्य जो नबी हुए हैं उनकी प्रशंसा करना और उनकी स्तुति करना, और जो उस समय जो राजा हैं, शासक हैं, जो बादशाह हैं, उनकी प्रशंसा करने की परंपरा रही है। ठीक है, अपने आश्रयदाताओं की संभवतः। तो कवि ने जायसी के पहले के कवियों के अनुसार पांच पांच चौपाइयों के उपरांत दोहे का क्रम रखा है, है ना। तो जायसी के पहले क्या चलता था, पांच पांच दो का चौपाइयों के बाद दोहा रखा जाता था, वैसे इन्होंने पालन किया है। इस ग्रंथ इंद्रावती को सूफी पद्धति का अंतिम ग्रंथ मानना चाहिए। तो यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने सूफी पद्धति का अंतिम ग्रंथ किसे माना है, तो इंद्रावती को माना है। इनका एक और ग्रंथ फारसी अक्षरों में लिखा मिला है जिसका नाम है अनुराग बांसुरी। अनुराग बांसुरी को फारसी में लिखा गया है। यह पुस्तक कई दृष्टियों से विलक्षण है, महत्वपूर्ण बात है। पहली बात, इसकी भाषा सूफी रचनाओं से बहुत अधिक संस्कृत गर्भित है। इसमें संस्कृत या तत्सम शब्दावली का बहुत ही ज़्यादा प्रयोग किया गया है, यह पहली बात है। और दूसरी बात है, हिंदी भाषा के प्रति मुसलमानों का भाव इसमें भी अभिव्यक्त हुआ है। अब इंद्रावती की रचना करने पर शायद nur muhammad को समय समय पर यह उपालंब सुनने को मिलता था कि तुम मुसलमान होकर हिंदी भाषा में रचना करने क्यों गए। तो उस समय धीरे धीरे हिंदू और मुसलमानों में मतभेद बढ़ने लगा था और nur muhammad को यह उपालंब यह मिलता था या ताने मारे जाते थे कि आप मुसलमान हो फिर भी हिंदी में आप क्यों लिखते हो, आपकी भाषा तो क्या है, उर्दू है ना, फारसी लिपि में आपको लिखना है, उर्दू में लिखना है। तो यह उनको बार बार ताना मारा जाता था। इसी कारण उनका अनुराग बांसुरी के आरंभ में उन्हें यह सफाई की देने की जरूरत पड़ी थी। और यह पंक्ति बहुत ही इंपॉर्टेंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से। परीक्षा के दृष्टिकोण से यह, यह जो पंक्तियां हैं बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है nur muhammad की अनुराग बांसुरी से। जानत है वह सृजनहारा, जो किछु है मन मरम हमारा, हिंदू मग पर पाँव न राखेऊँ, का जो बहुते हिंदी भाखेऊँ। परीक्षा में पूछा जाने वाला यह प्रश्न है अनुराग बांसुरी से nur muhammad जी की ये पंक्तियां हैं। संवत 1800 तक आते आते मुसलमान हिंदी से किनारा खींचने लगे थे, मतलब हिंदी से दूर होने लगे थे मुसलमान। हिंदी हिंदुओं के लिए छोड़कर अपने पढ़ने लिखने की भाषा वे विदेशी अर्थात फारसी ही रखना चाहते थे, जिसे उर्दू कहते हैं। उसका उस समय तक साहित्य में कोई स्थान न था। इसका स्पष्ट आभास nur muhammad के इस कथन से मिलता है। तो फारसी एक विदेशी भाषा है जिसको फारसी में लिखते हैं उर्दू को, और फारसी तो लिपि भी है, भाषा भी है। और उर्दू, उर्दू में लिखना शुरू कर दिया था उन्होंने। हालांकि उस समय उर्दू का कोई बहुत साहित्य में कोई बहुत ज़्यादा स्थान नहीं था, क्योंकि nur muhammad ने क्या लिखा है?
कामयाब का कौन जगावा, फिर हिंदी भाखा पर आवा, छाड़ी पारसी कंद नवाते, अरु जाना हिंदी रस बातें। मतलब उस समय उर्दू का कोई बहुत ज़्यादा स्कोप नहीं था, बहुत ज़्यादा उसमें साहित्य उपलब्ध नहीं था। अनुराग बांसुरी का रचना काल ग्यारह सौ अठहत्तर हिजरी अर्थात अट्ठारह सौ इक्यासी है। अट्ठारह सौ इक्यासी ईस्वी हो सकता है, लेकिन आचार्य रामचंद्र ने, शुक्ल जी ने कुछ नहीं लिखा है कि यह ईस्वी सन है कि संवत है। तो ग्यारह सौ अठहत्तर हिजरी सन को आप चेंज करके देखिएगा कि यह ईस्वी सन में है कि यह विक्रम संवत है अट्ठारह सौ इक्कीस, क्योंकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कुछ लिखा नहीं है, मैं वहीं से लिया हूँ डायरेक्ट। कवि ने इसकी रचना अधिक पांडित्यपूर्ण रखने का प्रयास प्रयत्न किया है और विषय भी इसका तत्व ज्ञान संबंधी है। तत्व ज्ञान संबंधी मतलब मेटाफिजिकल, आध्यात्मिक, जैसे जिसमें शरीर, जीवात्मा, मनोवृत्ति को लेकर पूरा अध्यवसित रूपक अर्थात एलेगरी खड़ा करके कहानी बांधी है, मतलब एक रूपक के रूप में इसकी रचना की गई है। और सब सूफी कवियों की कहानियों के बीच में दूसरा पक्ष व्यंजित होता है, पर यह सारी कहानी अनुराग बांसुरी और सारे पात्र ही रूपक हैं। रूपक का मतलब सिंबल या प्रतीक के रूप में इन्होंने इसको लिखा है, जैसे कामायनी है वैसी है। तो और जो अन्य सूफी कवि हैं उनकी कहानियों के बीच में कोई दूसरी चीज़ें भी यहाँ पर वर्णित की गई हैं, प्रकृति वर्णन या फिर कुछ अन्य चीज़ें वहाँ पर उनकी व्याख्या की गई है, वर्णन किया गया है। लेकिन यहाँ पर अनुराग बांसुरी की जो पूरी कहानी है और इसके सभी पात्र क्या है, रूपक हैं, है ना, प्रतीक हैं। एक विशेषता और है, चौपाइयों के बीच बीच में इन्होंने दोहे ना लिखकर बरवै रखे हैं। तो चौपाइयों के बीच बीच में इन्होंने दोहा छंद नहीं रखा है, बल्कि बरवै नाम का एक छंद होता था उसको रखा है। प्रयोग भी ऐसे संस्कृत शब्दों के हैं जो और सूफी कवियों में नहीं आए हैं, मतलब इन्होंने संस्कृत शब्दों का भरपूर प्रयोग किया है, जबकि अन्य सूफी कवि संस्कृत या तत्सम शब्दावली का प्रयोग नहीं करते थे। काव्य भाषा के अधिक निकट होने के कारण भाषा में कहीं-कहीं ब्रज भाषा के शब्द और प्रयोग भी पाए जाते हैं। कहीं-कहीं पर इन्होंने जो उसमें जो काव्य भाषा प्रचलित थी वह क्या थी, ब्रज भाषा थी, तो ब्रज भाषा के शब्द और प्रयोग भी पाए जाते हैं। nur muhammad को हिंदी भाषा में कविता करने के कारण जगह जगह इसका सबूत देना पड़ा कि वे इस्लाम के पक्के अनुयायी थे। तो हिंदी भाषा में जब वे कविता लिखते थे तो लोग बोलते थे कि तू कैसा मुसलमान है जो हिंदी में कविता लिख रहा है, आप कैसे मुसलमान हो, आपको तो उर्दू में लिखना चाहिए, फारसी में लिखना चाहिए। तो बार बार उनको सबूत देना पड़ता था कि मैं इस्लाम का सच्चा अनुयायी हूँ, भले ही मैं हिंदी में कविता लिखता हूँ। तो धीरे धीरे मतलब मतभेद बढ़ते जा रहे थे, जो भी कारण रहे होंगे हिंदू और मुसलमानों के बीच में। वास्तव में हिंदी और उर्दू कोई अलग दो अलग अलग भाषाएं नहीं हैं, बल्कि खड़ी बोली हिंदी के दो रूप हैं। हिंदी में हम तत्सम शब्दावली, तद्भव शब्दावली का प्रयोग करते हैं और इसको देवनागरी लिपि में लिखते हैं हम हिंदी को, और उर्दू को हम किसमें लिखते हैं, फारसी लिपि में लिखते हैं। तो बस यही फ़र्क है, बाकी उसमें हम अरबी फारसी के शब्दों का ज़्यादा प्रयोग करते हैं, तो उर्दू कोई अलग भाषा नहीं है। लेकिन धीरे धीरे दूरियाँ बढ़ती जा रही थी हिंदू और मुसलमानों के बीच में।
और इसके बाद सूफी आख्यान काव्यों की अखंडित परंपरा की यही समाप्ति मानी जा सकती है। आख्यान परंपरा मतलब कथा, कहानी, गल्प इत्यादि, तो इसकी अखंडित परंपरा यहीं समाप्त हो जाती है। इस परंपरा में मुसलमान कवि हुए हैं, प्राय अधिकांश कवि मुसलमान कवि हैं, जो सूफी कवि हैं प्राय मुसलमान हैं। केवल एक हिंदू कवि मिला है। सूफी मत के अनुयायी सूरदास, सूरदास नामक एक पंजाबी हिंदू, सूरदास नाम के एक पंजाबी हिंदू व्यक्ति ने, कवि ने शाहजहां के समय में नल दमयंती नाम की एक कहानी लिखी थी, पर इसकी रचना अत्यंत निकृष्ट है। तो ये जितनी भी बातें मैं आपको बता रहा हूँ परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है और मैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का ये सीरीज चला रहा हूँ, पूरे किताब को मैं कंप्लीट करूँगा ताकि परीक्षाओं में आने वाले प्रश्न भी आपसे बन जाए और हिंदी साहित्य के इतिहास को पढ़ने का एक दृष्टिकोण भी विकसित हो सके और आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास को आप भली भांति समझ पाएंगे, उसको तैयार कर पाएंगे। तो यदि आज का मेरा लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं कि मेरा आज का लेक्चर कैसा लगा और अपने मित्रों के साथ भी इसे अधिक से अधिक शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।